अपना विश्वसनीय न्यूज़ चैनल राष्ट्रीय नवाचार।
सोनकच्छ पीपलरावां क्षेत्र में करणी सेना ने फुका भाजपा प्रत्याशी राजेश सोनकर का पुतला। करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष के आह्वान पर सोनकच्छ विधानसभा में जगह जगह फुके जा रहे भाजपा प्रत्याशी के पुतले। आज आ रही है सोनकच्छ विधानसभा में जन आशीर्वाद यात्रा। क्या प्रभाव पड़ेगा इस विरोध प्रदर्शन का भाजपा प्रत्याशी और भारतीय जनता पार्टी पर? कांग्रेस के कद्दावर नेता पूर्व मंत्री सोनकच्छ विधायक सज्जन सिंह वर्मा को टक्कर देने के लिए चुनाव से करीब तीन महीने पूर्व भाजपा ने राजेश सोनकर को उम्मीदवार बनाया, लेकिन राजेश सोनकर की कार्यशैली को लेकर शुरू से ही कार्यकर्ताओं में नाराजगी रही है। ऐसे में लग रहा है कि भाजपा के इस भरोसे पर सोनकर खरे नहीं उतर पा रहे हैं। पूर्व विधायक राजेंद्र वर्मा के समर्थकों का विरोध सोनकर को झेलना पड़ रहा है। दूसरी तरफ अब सोनकच्छ क्षेत्र में राजपूत समाज के लोगों का भी दिन प्रतिदिन विरोध बढ़ता ही जा रहा है। आज सोनकच्छ विधानसभा के टोकखुर्द चौबारा धीरा से सोनकच्छ जन आशीर्वाद यात्रा निकलने जा रही है। इस यात्रा से एक दिन पूर्व करणी सेना प्रदेश अध्यक्ष जीवन सिंह शेरपुर के द्वारा अपने फेसबुक अकाउंट पर सोनकच्छ भाजपा प्रत्याशी के खिलाफ एक पोस्ट शेयर की गई है, जिसमें सोनकच्छ विधानसभा प्रत्याशी राजेश सोनकर व मंडल अध्यक्ष और उनके गुंडों द्वारा जनसंपर्क के दौरान करणी सैनिकों से की गई अभद्रता को लेकर देवास जिले के गांव-गांव में भाजपा प्रत्याशी राजेश सोनकर का पुतला दहन करने व आने वाली जन आशीर्वाद यात्रा का पुरजोर विरोध करने का आह्वान किया। इस पोस्ट के बाद आज पीपलरावा में करणी सेना जिला अध्यक्ष योगेंद्र सिंह राजपूत के नेतृत्व में सोनकच्छ रोड पर पुतला दहन किया गया, जिसमें आसपास के ग्रामीण क्षेत्र से सैकड़ों करणी सेना के कार्यकर्तागण मौजूद रहे। अब देखना है कि सोनकर के खिलाफ यह विरोध प्रदर्शन सोनकर और भाजपा को कितना नुकसान पहुंचाएगा।
सत्ता के दलालों को
कोई हाथ पकड़ लो, कोई हाथ कोई हाथ यूं हाथ।
दो दो तीन जूते की पूर्ण कारण ये रहा है कि जैसे कि अभी जनप्रत्याशी है राजेश सोनकर जी, तो हमारी तहसील के एक गांव में इनका संपर्क दौरा था, तो एक आम नागरिक ने इनसे कुछ सवाल पूछे थे, जो कि हमारी आठ जनवरी की रैली थी उसमें, तो इनने डायरेक्ट जो आम नागरिक था उसके साथ मारपीट करी, बदसलूकी करी, वो पूरा गुंडा राज चल रहा है इनका। तो वर्तमान स्थिति ये है कि अभी तो ये अभी प्रत्याशी है, अगर आज से अभी चुनाव अगर जीतते हैं तो बाद में तो इनकी गुंडा राज चलेगा ही सही, तो सोनकच्छ तहसील ये कतई बर्दाश्त नहीं करेगी।
ये पुतला दहन कौन सा संगठन?
करणी सेना परिवार टीम जीवन सिंह शेरपुर।
आपका नाम?
योगेंद्र सिंह जोलई, जिला अध्यक्ष प्रतिनिधि देवास।
कोई पद?